Hello everyone, welcome to Saroj Mishra's YouTube channel. मेरे यूट्यूब चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। कोई भी बड़ी वैकेंसी या छोटी वैकेंसी, अच्छी वैकेंसी गवर्नमेंट स्कूल में या फिर प्राइवेट स्कूल में जब भी आती है तो मेरे यूट्यूब चैनल पर आपको उसकी अपडेट मिलती है। साथ ही साथ आ चुकी वैकेंसीज के अलावा जो वैकेंसीज आने वाली हैं जिसकी घोषणा हो चुकी है और वो उस पर जल्दी ही काम होने वाला हो या फिर वो आने वाली हो जल्दी उसकी एडवर्टीजमेंट, वो सारी इन्फॉर्मेशन भी, अपडेट्स भी आपको मेरे यूट्यूब चैनल पर मिलती है टाइमली। तो September मंथ में 4000 गवर्नमेंट टीचर की वैकेंसीज आने वाली है या फिर उसकी प्रक्रिया शुरू होगी, उससे रिलेटेड न्यूज़ हम कवर करेंगे। अच्छी खबर है, 4000 भर्तियाँ अगर कहीं पर भी होती है तो मतलब 4000 लोगों के लिए एम्प्लॉयमेंट का रास्ता खुलता है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, कहाँ से ये अपडेट आई हुई है। तो ये अपडेट आ रही है हिमाचल प्रदेश से। तो हिमाचल प्रदेश के सरकारी स्कूलों में September से 4000 pre primary means NTT teacher. अब इसकी जो रिक्वायरमेंट है वो भी आप देखें, इसमें किस तरह के कैंडिडेट्स को लिया जाएगा। 4000 प्री प्राइमरी शिक्षकों की भर्ती प्रक्रिया शुरू September में होने की संभावना है। प्रारंभिक शिक्षा निदेशालय के प्रस्ताव पर राज्य सरकार ने मंथन करना शुरू कर दिया। आगामी कैबिनेट बैठक में मंजूरी के लिए इस प्रस्ताव को लाया जाएगा। मुख्यमंत्री जी ने 15 अगस्त को सिरमौर में राज्य स्तरीय स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर राष्ट्रीय शिक्षा नीति में जल्द प्री प्राइमरी शिक्षकों की भर्ती करने की घोषणा कर दी है। तो 15 अगस्त को हिमाचल प्रदेश के जो चीफ मिनिस्टर जी हैं उन्होंने इसकी घोषणा कर दी है कि प्री प्राइमरी 4000 teachers की recruitment होगी। इसके बाद इसमें जो teachers की recruitment होगी वो देख लें कैसे, कौन से क्वालिफिकेशन वाले कैंडिडेट्स यहाँ पर। प्रदेश में प्री प्राइमरी शिक्षा नीति भी बनाने के लिए कहा गया। नर्सरी टीचर ट्रेनिंग एनटीटी करने वालों और आंगनबाड़ी वर्करों को प्री प्राइमरी शिक्षकों की भर्ती में प्राथमिकता दिए जाने का प्रस्ताव है। तो प्राथमिकता तो जी दी जाएगी एनटीटी जिनके पास है, या फिर इसमें खास मुझे नजर आ रहा है कि आंगनबाड़ी जिन जो वर्कर्स हैं उनको भी यहाँ पर प्रेफरेंस दी जाएगी। एक या दो वर्ष के नर्सरी टीचर ट्रेनिंग डिप्लोमा में किसे भर्ती में प्राथमिकता दी जाए इसको लेकर भी फैसला नहीं हो पा रहा है। आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं के चयन को लेकर संशय की स्थिति बनी हुई है। भर्ती के लिए इन दोनों वर्गों में अधिकतम आयु वर्ग को तय करने के लिए भी सहमति नहीं बन सकी है। शिक्षा विभाग इन पहलुओं को लेकर शिक्षा मंत्री जी से चर्चा कर रहे हैं। तो कुछ पॉइंट्स हैं कि आंगनबाड़ी कार्यकर्ता अगर लिए जाएंगे तो 4000 में उनके लिए कितने सीट्स होंगे, एनटीटी के लिए आ, कितने साल के, एक, एक साल का भी होता है एनटीटी और दो साल का भी होता है, तो किसको प्रेफरेंस ज्यादा दी जाए, ये सब है। और आयु वर्ग, तो ये जो आंगनबाड़ी कार्यकर्ता होंगे और एनटीटी वाले कैंडिडेट्स होंगे, इनकी जो एज लिमिट है वो तय करने में प्रॉब्लम हो रही है। बाकी ये जैसे ही हो जाता है तो इसका प्र, जल्दी प्रस्ताव को अंतिम रूप देकर कैबिनेट में पेश किया जाएगा और 4000 शिक्षकों की भर्ती की जानी है।